नमस्कार दोस्तों, एक बार आपका फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel paramedical cracker पर। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी उत्तर प्रदेश के बारे में। फ्रेंड्स, खुशखबरी है आपके लिए, जो कि BSc nursing आपके जो एप्लीकेशन फॉर्म 2021 यानी कि आपके एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो गए हैं, आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, बहुत सारे स्टूडेंट्स का कहना था कि sir Atal Bihari Vajpayee medical college के बारे में कोई वीडियो बनाए हैं, उसके एप्लीकेशन फॉर्म BSc nursing करनी हो तो कब आएंगे, क्या सिलेबस रहता है, कौन कौन फॉर्म को अप्लाई कर सकता है, गवर्नमेंट सीट होती है, प्राइवेट होती है, या कितनी सीट होती है, क्वेश्चन कितने पूछे जाते हैं, नेगेटिव मार्किंग होती है नहीं होती है, या आपका जो पेपर इंग्लिश में आता है, हिंदी में आता है या दोनों में आता है, ये सारी इन्फॉर्मेशन हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। इसके एप्लीकेशन फॉर्म की डेट आ गई है, आपके लिए बहुत खुशखबरी है और आप अपना जल्द से एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर दें। उससे पहले ये वीडियो अंत तक देख लें तो आपको जब भी आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल कराने से पहले ये वीडियो देख लें तो आपको फॉर्म फिल कराते समय कोई भी परेशानी नहीं होने वाली है। फ्रेंड, चैनल पर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना है और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, क्योंकि आपको अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी से जो आपकी BSc nursing होने वाली है उसकी सारी अपडेट आपको इस चैनल पर आपको मिलती रहेगी। तो फ्रेंड, ज़्यादा समय नहीं लेंगे, हम आपको सीधे लेके चलेंगे इसके प्रोस्पेक्टस पर। तो फ्रेंड्स, अब आपके स्क्रीन पर सामने दिखाई दे होगा अटल बिहारी वाजपेयी यूनिवर्सिटी उत्तर प्रदेश। तो यार ये BSc nursing का 4 इयर्स का कोर्स होता है, जो कि क्या होता है, कॉमन एंट्रेंस यानी कि CET होता है, इसे CET कहते हैं। इसको आपको एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ेगा तभी आपका इसमें एडमिशन होगा। फ्रेंड, सबसे पहले मैं आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म की जो फीस की बात कर लें, इसकी इन्फॉर्मेशन हम आपसे पहले हम फीस की बात कर लें, जो एप्लीकेशन फ़ीस आपकी फॉर्म भरते समय लगने वाली है, अगर आप OBC और जनरल यानी कि अनरिजर्व या OBC category में आते हैं तो 2000 रुपये आपकी फ़ीस होने वाली है।
तो फ्रेंड्स आपको दे दें।
इसके अलावा आप SC या ST category में आते हैं तो आपके 1200 रुपये एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस रहने वाली है, जो कि एक ही बार में आपकी फ़ीस पे होगी। अब बात कर लें कि आपके एप्लीकेशन फॉर्म कब से स्टार्ट हो गए थे, वो 1 सितंबर 2021 से बुधवार वाले दिन से स्टार्ट हो गए थे। जो एप्लीकेशन फॉर्म आपके कब तक भर सकते हैं, 15 अक्टूबर तक भर सकते हैं, अपना पेमेंट भी 15 अक्टूबर तक कर सकते हैं। Last date submission application form की कब है, वो 18 अक्टूबर मंडे तक है। और जो आपके एडमिट कार्ड हैं, एप्लीकेशन फॉर्म भरने का एडमिट कार्ड कब से आ जाएंगे वो आपको बता दिया जाएगा कब आ जाएंगे। और इसके अलावा एग्जामिनेशन ऑनलाइन जो आपका होने वाला है वो आपका 4th week of October यानी अक्टूबर के चौथे हफ्ते या आपके नवंबर के पहले हफ्ते में आपका एग्जाम हो जाएगा। और आपका जो सेंटर कहाँ होना है वो डिटेल्स ऑफ एडमिट कार्ड, तो जो एडमिट कार्ड आएगा वहाँ पर आपको सेंटर का नाम दे दिया जाएगा। इसके बाद आपके रिजल्ट की बात आ जाती है तो रिजल्ट एग्जाम के 7 से 10 दिन बाद आपका रिजल्ट आ जाएगा और आपकी जो फर्स्ट काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगी वो पहले हफ्ते दिसंबर के पहले हफ्ते से फर्स्ट काउंसलिंग हो जाएगी और सेकंड काउंसलिंग की डेट आपकी दिसंबर के थर्ड वीक में स्टार्ट हो जाएगी। Last date up to third counselling कब तक होनी है वो 3-10 जनवरी 2022 तक हो जाएगी।
इसके अलावा मेन पॉइंट पर बात करते जाएंगे और आपको जल्दी से जल्दी इन्फॉर्मेशन देते जाएंगे कि कोई भी आपको परेशानी ना हो फॉर्म फिल कराते समय। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं सबसे पहले candidates will be allowed to enter in the examination hall only on presentation of admit card. तो सबसे पहले एग्जामिनेशन आप देने जाएंगे तो आपको एडमिट कार्ड के बिना एंट्री नहीं दी जाएगी। जो आपका एग्जाम होना है वो कितनी देर का होगा, वो 180 मिनट का होगा, यानी 180 मिनट मान सकते हैं 3 घंटे का होगा, जो कि सुबह 11 बजे से लेकर दोपहर 2 बजे तक इसका समय रहेगा एग्जाम का। और इसके बाद मैं बता दूंगा आपको एग्जाम सेंटर में जो जाना है आपको 60 मिनट लगभग एक महीना एक आपको 1 घंटे पहले जाना पड़ेगा। जो आपकी लास्ट एंट्री रहेगी वो 30 मिनट तक रहने वाली है। तो फ्रेंड्स इसके बाद बात कर लें कि examination will be on MCQ base in English language. तो फ्रेंड्स ये आप पॉइंट दे सकते हैं, आपका जो एग्जाम मिलेगा वो केवल इंग्लिश लैंग्वेज में मिलेगा। ये दोनों आप पॉइंट पढ़ सकते हैं। और अगला पॉइंट है आपका there will be 200 multiple choice question. आपको 180 मिनट में आपको 200 मल्टीप्लाई चॉइस क्वेश्चन करने पड़ेंगे, यानी कि 200 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और जिसमें से आप देख सकते हैं जिसमें से आपका 20% आपका नर्सिंग से पूछा जाएगा, नर्सिंग जो आपने कोर्स किया है उसके लिए किया जाएगा। और 20% आपका फिजिक्स, 20% आपका केमिस्ट्री, 20% आपका बायोलॉजी से पूछा जाना है और 20% इंग्लिश और आपका जनरल नॉलेज से पूछा जाएगा। देख सकते हैं सबका आपका 20-20% ही है। 20% का आपका मतलब समझ सकते हैं 20% कितना होता है। तो 200 क्वेश्चन आपसे पूछे जाने 180 मिनट में 20 क्वेश्चन, यानी कि 40 आपके जो 40 नंबर है वो आपका क्या पूछा जाएगा, नर्सिंग से पूछा जाना है। और 40 नंबर आपका फिजिक्स से पूछा जाएगा और 40 से आपका बायोलॉजी से पोर्शन से पूछा जाना है। और ये 40 नंबर का आपका क्या रह जाएगा, जीएस रह जाएगा और इंग्लिश रह जाएगा। क्या रहेगा, जीएस और इंग्लिश। तो इस प्रकार समझ सकते हैं टोटल 180 क्वेश्चन बनते हैं। तो 180 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, जो कि आपके 180 क्वेश्चन 200 क्वेश्चन हो जाएंगे। आपके 5 सब्जेक्ट हैं तो 5 सब्जेक्ट आप देख लेंगे, 20 40 क्वेश्चन। इस प्रकार आपके इंग्लिश में भी 20 क्वेश्चन है, तो आपके टोटल जो क्वेश्चन बनने हैं वो 200 हो जाएंगे। आप देख सकते हैं फिजिक्स केमिस्ट्री के और आपके जनरल नॉलेज के और इंग्लिश के। इस प्रकार आपके टोटल जो क्वेश्चन होते हैं वो 200 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो कि 180 मिनट में करने पड़ेंगे। जो इसके अलावा आपका जो इसमें नेगेटिव मार्किंग आपकी नहीं होने वाली है, आप देख सकते हैं। एक बार आपको मैं हाईलाइट करके बता दूं, the MCQ has one correct option, there shall be no negative marking. जो आपका एक क्वेश्चन है एक नंबर का होगा और कोई भी आपकी नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, इसमें दे रखा है। इसके अलावा हम और बात कर लें, ये आपका 4 वर्षीय कोर्स होता है। इसमें आपको जो एज लिमिट रहने वाला है वो 17 साल का अवश्य होना चाहिए, तभी इस फॉर्म को आप फिल कर सकते हैं, जो कि 31 अक्टूबर तक 2021 तक हो जाना चाहिए। और आपकी जो मैक्सिमम एज भी है इसमें, जो कि 35 वर्ष से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। 35 वर्ष तक आप होते हैं तब आप इस फॉर्म को फिल कर पाएंगे। इसके अलावा अगर आपकी जो एज है SC, ST, EWS या OBC से हैं या PSC हैं तो आपको 40 वर्ष अधिकतम एज लिमिट कर दी जाएगी। तो फ्रेंड एक बात और है इसमें कि आपको मैं बता दूं, आपको इसमें जितने भी क्वेश्चंस आ रहे हैं उसमें से 50% आपके मार्क्स ज़रूर होना चाहिए, यानी कि आपके 50% मार्क्स होते हैं तभी आप काउंसलिंग कर पाएंगे। आपको 50% पासिंग मार्क्स चाहिए, यानी कि ओवरऑल आपको 50% पासिंग मार्क्स चाहिए ही चाहिए, तभी आप काउंसलिंग कर पाएंगे। इसमें दे रखा है तो आपको ये आप इसमें सबसे बड़ा ध्यान रखने वाली बात है, आपको 50% नंबर लाने ही पड़ेंगे। फ्रेंड जो भी इन्फॉर्मेशन आपको सामने हम बताते हैं, जो इम्पोर्टेंट है वही हम आपको इसमें बता देंगे। ये सारी हम बात करने वाले हैं क्या क्या है। और फ्रेंड्स इसमें हम बात कर लें कि देखो ये दे रखा है, मैं जैसे कि बता रहा था for minority institute government college के जो आपकी सीटें हैं वो 50% हैं, यानी कि जो गवर्नमेंट सीट रहने रहेगी वो आपकी 50% रहेगी। और इसके अलावा जो 50% सीटें हैं वो आपकी प्राइवेट रहने वाली हैं। तो आप इसमें देख सकते हैं जो गवर्नमेंट अप्रूव्ड है वो 50% seat can be filled by college themselves, however the candidates has to pass CET 2021 आपका विद मोर 50% मार्क्स। आपका जो 50% मार्क्स होगा तभी इसमें CET test में आपका 50% मार्क्स होते हैं, तब आपको क्वालिफाई कर दिया जाएगा। फर्स्ट, सेकंड और थर्ड राउंड काउंसलिंग मैंने आपको डेट प्रोवाइड वैसे बताई दी है शुरू में, तो आपको फिर से हम इसमें बात नहीं करेंगे। अब इसमें और अभी आगे इन्फॉर्मेशन जितनी भी हम आपको मिल जाएगी, अब ये आप इसका एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो ये मैंने आपको इन्फॉर्मेशन देनी थी, तो आप इस फॉर्म को जल्द से जल्द फिल करा दें। अभी काफ़ी टाइम है, आप आराम से अच्छे से एक बार इस वीडियो को और देखें, कोई समस्या आ रही है इसमें। और फ्रेंड्स इसमें मेल और फीमेल दोनों कर सकते हैं, ये एक बात और बतानी थी, तो मेल फीमेल आप कर सकते हैं, तो ये आप इसे भरें ज़रूर। तो thanks for watching and subscribe my channel. Friends इसके रिगार्डिंग एक बात और मैं बता दूं आपको, अगर आप इससे एंट्रेंस टेस्ट आप देंगे तो उसमें आपको क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, इसके रिगार्डिंग मैं बहुत सारी वीडियो बना चुका हूं। आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्लास बाई क्लास मैंने बताया है कितने क्वेश्चन आ रहे हैं, आपको कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, किस सब्जेक्ट में पूछे जाते हैं, सारे आपको क्वेश्चन मिल जाएंगे। आप सीरीज वाई 1 2 3 आप देखते हैं तो आपको एंट्रेंस एग्जाम में बहुत हेल्प मिलने वाली है। तो बाय बाय।